Hello friends, good morning. मैं हूं एमजे। ये हमारा Gardenia का प्लांट है। अब एक चीज़ फ्रेंड्स Gardenia में मानसून की सीज़न में आपको देखने को मिलेगी, वो है इसका flower drops. इसके ऊपर से flower drops खास करके जब आपके यहाँ बहुत ज़्यादा बारिश वगैरह होगी तब आप इसके ऊपर flower drops देखने को मिलेंगे। तो इसके flower drops को रोकने के लिए हमें क्या करना है उसके ऊपर आज की वीडियो है। तो प्लीज़ वीडियो पूरी डिटेल में देखिए, फुल वीडियो देखिए, ताकि आपको एक प्रॉपर गाइडेंस मिल सके, ताकि आपका Gardenia भी कुछ ऐसे ही बहुत अच्छा ग्रो हो सके और साथ में flower drops ना करे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहली चीज़ फ्रेंड्स, हमें ऑब्जर्व करना है प्लांट को। प्लांट को ऑब्जर्व इस तरह करना है कि प्लांट के पत्ते देखने हैं। प्लांट के पत्ते कैसे हैं? प्लांट के पत्ते लाइट ग्रीन कलर के हैं या तो आपके प्लांट के पत्ते नॉर्मल डार्क ग्रीन कलर के हैं। अभी जैसे कि फ्रेंड्स आप मेरे प्लांट को देखोगे, मेरे प्लांट के पत्ते लाइट ग्रीन कलर के हैं। ये जो देख रहे हो, यहाँ पे जो देख रहे हो, इसकी जो नसें हैं बीच बीच में वो डार्क ग्रीन कलर की है और साइड वाला हिस्सा टोटली लाइट ग्रीन कलर का है। तो ये एक इंडिकेशन है कि प्लांट के अंदर माइक्रोन्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी क्रिएट हुई है। कौन सी माइक्रोन्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी? देखिए, ये प्लांट के अंदर माइक्रोन्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी में basically iron deficiency, magnesium deficiency और जिंक डेफिशिएंसी, ये डेफिशिएंसीज क्रिएट हुई है। लेकिन क्या ये सीधा हमारे प्लांट के ऊपर flower drop से रिलेट करती है? देखिए, ये चीज़ रिलेट करती भी है और नहीं भी करती। मैं आपको आगे ये चीज़ और डिटेल में समझाऊंगा, तो प्लीज़ ये वीडियो पूरी देखिए। तो सबसे पहली चीज़ जो हम पहले देखते हैं प्लांट के ऊपर, उसके ऊपर हमें पहले काम करना है। हमने देखा कि प्लांट के ऊपर ये लाइट ग्रीन कलर के लीव्स हो रहे हैं, तो हमें तीन फर्टिलाइज़र पे पहले काम करना है। सबसे पहला फर्टिलाइज़र होगा वो है आयरन फर्टिलाइज़र, दूसरा फर्टिलाइज़र होगा वो है मैग्नीशियम फर्टिलाइज़र, तीसरा फर्टिलाइज़र होगा वो है जिंक फर्टिलाइज़र। अब ये जो तीनों तीन फर्टिलाइज़र अगर अच्छी क्वांटिटी में कोई भी एक माइक्रोन्यूट्रिएंट में मौजूद होगा तो बाद में ये डेफिशिएंसी अपने आप ही ठीक हो जाएगी। तो इसीलिए माइक्रोन्यूट्रिएंट आप ऐसा सिलेक्ट करिए जिसके अंदर आयरन, मैग्नीशियम और जिंक ये तीनों तीन अच्छी क्वांटिटी में मौजूद हो। तो मैं रेक्सोलिन सी एस के यूज़ करता हूँ, तो मेरे लिए ये माइक्रोन्यूट्रिएंट सबसे बेस्ट माइक्रोन्यूट्रिएंट है। थोड़ा सा कॉस्टली है और उसका कहाँ से आपको ये माइक्रोन्यूट्रिएंट अवेलेबल होगा उसका WhatsApp नंबर भी फ्रेंड्स मैंने आपको नीचे दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ पे जाके आप ऑर्डर भी कर सकते हो रेक्सोलिन। देखिए, रेक्सोलिन के साथ हमने ये माइक्रोन्यूट्रिएंट्स तो यूज़ कर लिया, लेकिन ये माइक्रोन्यूट्रिएंट के साथ हमें दो दूसरे माइक्रोन्यूट्रिएंट और ऐड करने होंगे, वो है मैग्नीशियम सल्फेट, चिलेटेड आयरन। जी हाँ, मैंने फिर से वही चीज़ रिपीट की। देखिए, जो माइक्रोन्यूट्रिएंट में ये चीज़ मौजूद है उसके अंदर एक लिमिटेड क्वांटिटी में ही मौजूद होगी, लेकिन हमें थोड़ा डोज एक्स्ट्रा देना होगा, क्योंकि जैसे कि आप देख रहे हो प्लांट के ऊपर लाइट ग्रीन कलर के लीव्स है, तो उसको जल्दी ग्रीन करने के लिए हमें एक्स्ट्रा डोज उसको देना होगा। तो हम आयरन और मैग्नीशियम ये दोनों चीज़ फिर से उसके अंदर ऐड करेंगे। अब जैसे कि फ्रेंड्स हमने एक ग्राम जितना माइक्रोन्यूट्रिएंट लिया है, उसके अंदर हम एक ग्राम जितना आयरन ऐड करेंगे, एक ग्राम जितना मैग्नीशियम सल्फेट ये चीज़ ऐड करेंगे। ये सभी जो ये तीनों तीन चीज़ों को हम अच्छी तरह एक लीटर पानी में मिक्स कर लेंगे और हम अपने पौधे के ऊपर इसका स्प्रे करेंगे। देखिए इसका स्प्रे करना ज़रूरी है। रूट सिस्टम के अंदर इसको मत डालिए अभी, क्योंकि अभी बारिश की सीज़न है। आपका जो प्लांट का मीडिया है ऑलरेडी एसिडिक होगा, इसलिए ज़्यादा डिटेल में मैं इसके अंदर नहीं जाऊंगा। एक सिंपल चीज़ ही बता देता हूं कि इसको आप स्प्रे करिए। स्प्रे कब करना है? अर्ली मॉर्निंग या तो इवनिंग, जब भी आपको लगता है बहुत अच्छा क्लाइमेट है, क्लाउडी क्लाइमेट है, अभी बारिश नहीं होने वाली है, तो ऐसे में फ्रेंड्स आप अपने प्लांट के ऊपर इसका स्प्रे कर सकते हो। अगर आप स्प्रे करते हो तुरंत दो तीन मिनट के अंदर बारिश हो जाती है, तो प्लीज़ ऐसा मत करिएगा, क्योंकि आपको पहले चेक करना है। आप अपने मोबाइल ऐप ओपन कीजिए, वेदर ऐप ओपन कीजिए, उसके अंदर देखिए कि बारिश होने वाली है नहीं होने वाली। अगर आपको लगता है एक दो घंटे के अंदर बारिश बिल्कुल भी नहीं होगी, तो ऐसे में फ्रेंड्स आप अपने प्लांट के ऊपर इसका स्प्रे कर लीजिए। इसका स्प्रे कितनी बार करना है? इसका स्प्रे करना है हफ्ते में दो बार। एक बार आप संडे के दिन कर लीजिए, दूसरी बार आप थर्सडे के दिन कर लीजिए। ये आप दो से तीन हफ्ते तक ये स्प्रे कंटिन्यू रखिए। आपके प्लांट के ऊपर ये जो लाइट ग्रीन कलर के लीव्स है वो अपने आप ही ग्रीन हो जाएंगे और आपका प्लांट फ्लावर ड्रॉप्स करना रोक देगा। ये एक रीज़न होगा जिसकी वजह से आपके प्लांट के ऊपर से flower drops रुक जाएगा। अब दूसरा रीज़न मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपके प्लांट के ऊपर ऑलरेडी ग्रीन लीव्स है, जैसे कि ऐसे लाइट ग्रीन लीव्स नहीं है, नॉर्मल ग्रीन लीव्स है, तो उसका क्या रीज़न हो सकता है? उसके दो मेजर रीज़न हो सकते हैं। दो मेजर रीज़न में से सबसे पहला रीज़न ये होगा कि आपके प्लांट को हद से ज़्यादा नाइट्रोजन मिल रहा है। हद से ज़्यादा नाइट्रोजन दो कंडीशंस में मिलेगा। सबसे पहली कंडीशंस है वो है बारिश। बारिश की सीज़न में प्लांट को नाइट्रोजन हद से ज़्यादा मिलता रहता है, कंटिन्यूस मिलता रहता है, तो वो एक रीज़न हो गया। दूसरा रीज़न ये है कि बारिश की सीज़न में आप अपने Gardenia को ऐसा fertilizer दे रहे हो जिसके अंदर नाइट्रोजन का कंटेंट मौजूद है, जैसे कि बारह इकसठ हुआ या तो डी ए पी हुआ या तो कोई भी दूसरा ऐसा फर्टिलाइज़र तेरह जीरो पैंतालीस या तो तेरह चालीस तेरह, कुछ भी ऐसा फर्टिलाइज़र जिसके अंदर नाइट्रोजन का कंटेंट मौजूद हो। तो वो दो रीज़न की वजह से आपका प्लांट flower drop करेगा। क्यों करेगा? क्योंकि नाइट्रोजन अगर जब प्लांट ज़्यादा लेना शुरू कर लेगा तो वो अपने फ्लावरिंग्स पे ध्यान नहीं देगा, वो सिर्फ अपनी ग्रोथ पे ध्यान देगा, पत्ते के पत्ते को हरा भरा करने में ध्यान देगा। ऐसे में आपका प्लांट फ्लावर ड्रॉप्स करना शुरू कर लेगा। तो इसका सॉल्यूशन क्या है? इसका सॉल्यूशन यही है कि सबसे पहले आप अपने प्लांट के ऊपर जो भी फर्टिलाइज़र जो यूज़ करते हो वो फर्टिलाइज़र के अंदर नाइट्रोजन जीरो रहना चाहिए। अब आप बोलोगे सर बारिश की सीज़न में तो मानसून में तो नाइट्रोजन मिलने वाला है, उसका क्या करें? देखिए वो चीज़ अलग है।
वो एक नेचुरल कंडीशन है, उसका आप कुछ भी नहीं कर पाओगे। वो नेचुरल के कंडीशंस के साथ ही आपको चलना होगा। तो जो नॉर्मली जो क्लाइमेट के अंदर जो नाइट्रोजन मिलने वाला है उसको उतना मिलने दीजिए, लेकिन आपको फर्टिलाइज़र ऐसा यूज़ नहीं करना है जिसके अंदर नाइट्रोजन हो। तो ज़ीरो नाइट्रोजन वाला फर्टिलाइज़र यूज़ करना है। तो वो कौन सा फर्टिलाइज़र है? वो फर्टिलाइज़र है ज़ीरो बावन चौंतीस ज़ीरो ज़ीरो पचास। ये दो फर्टिलाइज़र आपको यूज़ करने हैं, लेकिन ये दो फर्टिलाइज़र के साथ आपको एक और माइक्रोन्यूट्रिएंट ऐड करना होगा, वो है बोरॉन। जी हाँ, खास करके मानसून की सीज़न में जब भी आपके Gardenia के प्लांट के ऊपर, अगर आपका Gardenia का प्लांट अच्छा खासा कंडीशन में है, ग्रीन लीव्स है और flower drops कर रहा है, तो ज़ीरो तो ज़ीरो ज़ीरो पचास ज़ीरो बावन चौंतीस प्लस बोरॉन, ये तीन कॉम्बिनेशन का आप यूज़ करिए। इसका भी आपको स्प्रे करना है। ये स्प्रे से आपके प्लांट के ऊपर flower drops होना रुक जाएंगे और आपका प्लांट फ्लावरिंग्स करना शुरू कर लेगा। क्वांटिटी में बता देता हूँ, ज़ीरो बावन चौंतीस एक ग्राम, ज़ीरो ज़ीरो पचास एक ग्राम और जो बोरॉन है वो पॉइंट फाइव ग्राम्स यानी कि आधा ग्राम एक लीटर पानी में मिक्स करके आप स्प्रे करिए। ये स्प्रे कितनी बार करना है, लगातार करते रहिए जब तक आपके यहाँ बारिश होती रहती है। तो मे बी एक महीने दो महीने, जब भी आपको लगता है आपके यहाँ बहुत हैवी रेनफॉल्स हो रहे हैं, तो ये स्प्रे आप अपने पौधे के ऊपर हफ्ते में एक बार ले रहिए। जी हाँ, हफ्ते में एक बार, या तो हफ्ते में दो बार भी कर सकते हो, लेकिन हफ्ते में एक बार भी इनफ है, या तो मैक्सिमम हफ्ते में दो बार, इससे ज़्यादा करने की भी ज़रूरत नहीं है। इससे ये होगा कि प्लांट के ऊपर जो एक्सेस नाइट्रोजन होगा वो कट ऑफ हो जाएगा, क्योंकि फास्फोरस और पोटेशियम की कंटेंट ज़्यादा जाने लगेगी, जिसकी वजह से प्लांट नाइट्रोजन का इंटेक कम कर लेगा और फास्फोरस और पोटेशियम का इंटेक ज़्यादा करेगा। इससे आपके प्लांट के ऊपर फ्लावर बड्स ज़्यादा बनेंगे और flower drops नहीं होंगे, क्योंकि आपने बोरॉन भी इसके अंदर ऐड किया है। तो ये हिसाब से फ्रेंड्स दो कंडीशन में आपको अलग अलग ट्रीटमेंट करनी है। तो मैंने दोनों कंडीशंस आपको बता दी है। तो अगर आपका प्लांट लाइट ग्रीन कलर का है तो बाद में मैंने जो पहली कंडीशन बताई थी वो फॉलो करिए। अगर आपका प्लांट डार्क ग्रीन कलर का है तो मैंने आपको दूसरी कंडीशन बताई है, वो कंडीशन आप फॉलो करिए। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप अपने Gardenia के प्लांट के ऊपर से flower drop रोक सकते हैं ये मानसून की सीज़न में। तो अगर आपको किसी भी टाइप का कंफ्यूजन हुआ ये टॉपिक से रिलेटेड, तो आप प्लीज़ मुझे टेलीग्राम ग्रुप में कांटेक्ट कर सकते हो। टिल then के लिए thank you friends और हैप्पी गार्डनिंग।